नमस्कार, नवरात्रि के व्रत चल रहे हैं तो मैं यहाँ पर आज उपवास की रेसिपी लेके आई हूँ। singhade ke aate ka paratha बनाएँगे। एक कटोरी सिंघाड़े का आटा लिया हुआ है, इसको छान लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे नमक डाला हुआ है, सेंधा नमक डालेंगे यहाँ पे। फिर ये अदरक चॉप कद्दूकस करके रखी हुई है वो डालेंगे। हरी मिर्च बारीक चॉप करके रखी है उसे डालेंगे। फिर यहाँ पे तीन आलू मैंने बॉयल करके रखी हुई थी, इसको ग्रेट कर लेंगे। ये मीडियम साइज़ की आलू है, ये पराठे बहुत स्वादिष्ट बनेंगे। उसके बाद यहाँ पे मूंगफली ली हुई है, उसको रोस्ट करके मैंने यहाँ पे पाउडर बनाया हुआ है, उसको डालेंगे। और यहाँ पे मैंने जीरे का पाउडर डाला है, धनिया डाली हुई है हरी। अब ये सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आलू इसमें डाला है तो singhade ke aate में अभी पानी नहीं डालेंगे, धीरे-धीरे आलू से ही इसको मिक्स करेंगे। फिर उसके बाद थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका एक थोड़ा सा कड़ा आटा लगा लेंगे। ये देखिए, फिर मैंने यहाँ पे घी लेके आटे को थोड़ा सा और मसल लिया है, तो ये एक बढ़िया सा चिकना डो तैयार हो गया है। यहाँ पे पॉलीथीन ली हुई है, उसमें दोनों तरफ घी लगाया है, एक लोई रख के फिर प्लेट की हेल्प से इसको प्रेस करेंगे। तो ये हमारी पराठा हमारा बनके तैयार हो गया है। जैसे हम पापड़ बनाते हैं उसी तरह से इसको बनाएंगे। अगर हम बेलते हैं तो वो अक्सर फट जाता है, तो इससे इस तरह से बनाइए पॉलीथीन से, तो बहुत बढ़िया पराठा बनके तैयार होगा और काफ़ी बड़े-बड़े पराठे बन जाएंगे। फिर यहाँ पे नॉन स्टिक तवा लिया हुआ है, उसमें इस पराठे को सेकेंगे। ये देखिए, एक तरफ गोल्डन हो गया है। फिर यहाँ पे दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे घी लगा के, और बढ़िया करारे से पराठे हमारे इस तरह से तैयार हो जाएंगे। और ये पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। नवरात्रि में नौ दिन व्रत करते हैं, रोज़ बदल बदल के कुछ खाने का मन करता है, तो ये बनाइए। दूसरा पराठा भी हम इसी तरह से बना लेंगे और थोड़ा बहुत जो ख़राब होता है उसको उंगली के हेल्प से ठीक कर लेंगे। ये मेरा दूसरा पराठा भी बन के तैयार हो गया और मैं इसको यहाँ पे दही से स-, के साथ सर्व कर रही हूँ। मेरा वीडियो देखने।